Archana can cook channel पे आप सबका बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे quinoa tomato rice. हमने quinoa को राइस की जगह यूज़ किया है क्योंकि राइस का ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई होता है, वो नुकसान देता है। वाइट राइस वैसे भी पॉलिश्ड होता है तो उसकी कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं। quinoa बहुत हेल्दी होता है, न्यूट्रिशियस होता है। हम सबको पता है कि ये बहुत ही अच्छा एक खाने का। सबसे पहले मैं आपको quinoa को यूज़ करने का तरीका बताऊंगी। quinoa वर्ल्ड का सबसे फेमस हेल्थ फूड है। इसके बहुत ही फायदे हैं। ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होता है, प्रोटीन बहुत होता है, gluten free होता है। डायबिटिक पेशेंट हो, कार्डियक पेशेंट हो, सबके लिए ये एक बहुत ही अच्छा खाने का पदार्थ है। इससे फिलिंग भी बहुत होती है। यह एक बहुत ही हाई fibre फूड होने के अलावा वैसे बहुत हेल्दी है क्योंकि इसमें magnesium, phosphorus, calcium, vitamin E, vitamin B सब कुछ बहुत अधिक मात्रा में होता है। इसमें अमाइनो एसिड्स भी करीब करीब सारे ही होते हैं। ये ही एक वेजिटेरियन फूड ऐसा है जो अपने आप में कंप्लीट है। quinoa को यूज करने के लिए सबसे पहले मैंने तीन कटोरी quinoa नापा है और इसे मैंने बहुत अच्छे से रगड़ रगड़ के पानी में वॉश किया है। धोने से क्या है कि इसकी जो कड़वास होती है वो निकल जाती है। इसके बाद इसे मैंने करीब एक घंटे सोक होने के लिए रख दिया है। ये जिस पानी में मैंने भिगोया था ये पानी इसने बहुत सारा सोक कर लिया है। अब मैं इस एक्सेस पानी को निकाल देती हूँ। इसे हल्का सा टेढ़ा करके निकालिए। ये देखिए करीब करीब पूरा पानी निकल गया है। अब quinoa को उबालने के लिए जितना भी quinoa हम लेते हैं उससे दुगना हम पानी लेंगे। मैंने तीन कटोरी quinoa लिया है तो मैं छह कटोरी पानी नाप कर उबालूंगी। जिस बर्तन में आप उबालेंगे वो थोड़ा सा बड़े साइज का लीजिए क्योंकि quinoa फूलता है बहुत, फिर वो चिपकेगा नहीं। ये छह कटोरी पानी हो गई है। अब हम इसे उबलने रखेंगे। इस पानी में अब हम quinoa को डालेंगे।
इसे तेज आंच पर उबलने दीजिए। इसे quinoa को हमने ओपन ही बॉईल किया है, उबाल आने लगा है। उबाल आने के बाद इसे हम ढककर और धीमी आंच पर पंद्रह मिनट के करीब पकाएंगे, जब तक कि ये सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा। एक बार इसे थोड़ा सा चला लीजिए। देखिए कितना अच्छा उबल रहा है ये। इसे उबलते हुए दस मिनट हो गए। देखिए पानी करीब करीब सूख गया है, जरा सा पानी और है, तीन चार मिनट में ये भी खत्म हो जाएगा। आप इसे थोड़ा सा चला लीजिए बीच में। पाँच मिनट हो गए, खोल के देखिए। देखिए ये बढ़िया हो गया है, एकदम पानी सारा सोख कर लिया इसने। और इसको आप थोड़ा सा कांटे से इसे फ्लफ कर लीजिए, थोड़ा खुला खुला हो जाएगा। इसे खोल के छोड़ दीजिए। इसकी देखिए वाइट कलर की टेल निकल आई है हर दाने की। यही इसकी पहचान है कि यह quinoa अच्छे से उबल गया है। गैस हमने बंद कर दिया है और इसे खुला छोड़ दीजिए। quinoa हमारा उबल के तैयार हो गया है और इसे हमने पाँच मिनट छोड़ दिया है, थोड़ा खुला खुला हो गया है। अब हम चाहें तो इसे बोल में निकाल सकते हैं। इसको पकड़ना पड़ेगा। इसे आप ठंडा होने पर फ्रिज में किसी एयरटाइट कंटेनर में करके रख दीजिए। कई दिन तक आप इसे यूज कर सकते हैं और इससे बहुत तरह की डिशेस बना सकते हैं।
Quinoa tomato rice बनाने में जो सामान काम आता है वो थोड़ा सा है और घर में हमेशा मिल जाता है। ये वही quinoa है जो हमने बॉईल करके तैयार किया था, उसका एक पोर्शन मैंने ले लिया है टमाटो रेसिपी बनाने के लिए। तो quinoa है उबला हुआ, प्याज बारीक कटा हुआ, टमाटर बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च एक, इसको लंबाई में हमने काट लिया है, बारीक कटा हुआ लहसुन है, काली मिर्च और लौंग, नमक, जीरा और सांभर मसाला। ये थोड़ा साउथ इंडियन स्टाइल में बनेगा तो ये बहुत टेस्टी और टैंगी सा लगता है। तेल है जिसमें कि हम ये quinoa बनाएंगे। आप ऑयल कोई भी यूज़ करिए, मैं ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ। Quinoa tomato rice बनाने के लिए एक कढ़ाई या पैन कुछ भी लीजिए जो कि थोड़ा भारी हो और ऐसा लीजिएगा जिसपे कि ढक्कन लग सके। गैस हमने जला दी है और मैं तीन टेबलस्पून ऑयल इसमें डालती हूँ। तेल गरम होने दीजिए। तेल गरम हो गया है, इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे। साथ ही में मैं इसमें काली मिर्च और लौंग डाल रही हूँ। जीरा लाल हो गया है, अब इसमें हरी मिर्च और लहसुन डालेंगे। गैस को धीमा कर लीजिए और इन्हें थोड़ा सा भून लीजिए। लहसुन देखिए लाल होने लगा है। लहसुन सिकने के बाद एक बहुत अच्छा फ्लेवर छोड़ता है अपना। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। इसे चलाते हुए धीमी आंच पर सुनहरा होने तक भुनेंगे।
इसे थोड़ा चलाते रहिए तो बहुत अच्छे से सिकता है प्याज। लहसुन की इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक हम थोड़ा ही रखेंगे क्योंकि सांभर पाउडर डालेंगे, उसमें भी नमक होता है। प्याज सुनहरे लाल हो गए। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। आंच तेज कर कर टमाटर को खूब अच्छे से भूनेंगे। इसे थोड़ा दबाते हुए भूनेंगे ताकि ये अच्छे से सिक जाएंगे। टमाटर हल्का सा गला है। अब इसमें हम सांभर पाउडर डालेंगे।
सांभर पाउडर का एक बहुत अच्छा टेस्ट और खुशबू आती है इस चावल में, तो ये साउथ इंडियन स्टाइल के बन जाते हैं। अच्छे से मिक्स करिए। टमाटर को अच्छे से गलाना होगा, इसके लिए अब हम इसे ढक देंगे। गैस को सिम करके इसे करीब तीन से चार मिनट पकने देंगे। करीब तीन मिनट में ही देखिए टमाटर खूब अच्छे से गल गया है। अब इसमें हम quinoa डालेंगे। धीमी आंच पर ही रखिए इसको और quinoa मिक्स करते जाइए। कितना अच्छा लाल रंग आया है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। बस इसे एक दो मिनट और पका के बंद कर देंगे। quinoa recipes में सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप quinoa उबाल के रख लीजिए, फिर आप जो मन चाहे बना सकते हैं। हमारा quinoa तैयार है। गैस बंद कर दीजिए और इसे एक दो मिनट के लिए ढक दीजिए। देखिए हमारा टमाटो quinoa राइस तैयार है। इसे एक बाउल में निकालते हैं। बहुत ही अच्छा सा लाल रंग आया है। इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। हरे धनिए से इसको गार्निश कर कर इसका टेस्ट और भी बढ़ा देंगे। इसे खाकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कैसा लगा। मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट्स ज़रूर भेजा करिए। Thank you.